हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर रिधि अग्रवाल और आज से आप लोगों के लिए मैं एक MCQs की सीरीज़ लेके आ रही हूं जो कि आपकी NEET exam के प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करने वाले हैं। सो, आज हम पहले biology के MCQs करेंगे जिसमें हम इलेवेंथ क्लास का जो फर्स्ट चैप्टर है The Living World, वहाँ से स्टार्ट करेंगे। Okay, so let's move to our first question. So हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the correct sequence of taxonomic categories. तो अब आप सब लोगों को पता है कि हमने जो हमारा एनिमल किंगडम है, प्लांट किंगडम है, जो भी सभी हमारा किंगडम है, उसको हम बहुत सारी कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। तो ये टोटल सेवन कैटेगरीज होती हैं टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज जिनको हम कहते हैं। तो इसमें से आपको ढूंढना है कि करेक्ट सीक्वेंस क्या है। तो देखो, सीक्वेंस दो तरीके से हो सकता है, या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, हमें ये देखना है कि कौन सा ऑर्डर जो है वो करेक्ट है। अब हम अगर क्वेश्चन के जो ये हमारे ऑप्शंस हैं इन पे अगर हम गौर करेंगे तो यहाँ सबसे पहले हर एक ऑप्शन में किंगडम लिखा हुआ है। अब अगर हम अपनी हायरार्किकल पोजीशन देखेंगे तो उसमें सबसे ऊपर वाले लेवल पे किंगडम आता है, तो इसका मतलब ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है हमारे सारे के सारे ऑप्शंस। अब हमें पता करना है कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन क्या कौन सा है। तो अगर आपने फर्स्ट चैप्टर अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ है तो आप लोगों को इतना आइडिया रहेगा कि सबसे जो नीचे वाली पोजीशन पे होता है वो होती है स्पीशीज़। तो इन चारों में स्पीशीज़ ही सबसे नीचे है। अब देखो, स्पीशीज़ होती क्या है। स्पीशीज़ क्या होती है? स्पीशीज़ जो है एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स का ग्रुप जिनकी कुछ फंडामेंटल सिमिलैरिटीज़ होती हैं, उनको हम स्पीशीज़ कहते हैं। जैसे सारे लायन, चाहे फीमेल लायन हो, चाहे मेल लायन हो, चाहे किड लायन हो, वो सब जो हैं वो एक कैटेगरी में आएंगे। ऐसे ही जो टाइगर्स हैं, चाहे फीमेल टाइगर हो चाहे मेल टाइगर हो, वो सब एक कैटेगरी में आएंगे। अब उसके ऊपर क्या होता है, उसके ऊपर होता है जीनस। अब होता क्या है, जैसे जीनस होता है, जैसे इनका नाम है पेंथेरा टिग्रिस होता है टाइगर का नाम, और पेंथेरा लियो होता है लायन का नाम। तो इनकी क्या है, जीनस अलग अलग है। जो फर्स्ट नेम होता है साइंटिफिक नेमिंग में वो हमेशा जीनस को रिप्रेजेंट करता है। ओके, सो जीनस क्या हुआ इनका, पेंथेरा। बट पेंथेरा के अंडर भी बहुत सारी स्पीशीज होती हैं, जैसे लियो हो गया, टिग्रिस हो गया, ये सब चीज़। तो ये हो गई हमारी स्पीशीज। तो इसके ऊपर आएगा जीनस। तो हमारा जो सी और डी ऑप्शन है वो एकदम ही रॉन्ग हो जाएगा। ओके, तो हमारे पास अब बचे दो ऑप्शन, फर्स्ट और सेकंड। तो स्पीशीज का मतलब आप लोगों को समझ में आ गया। जीनस क्या होता है? जीनस होता है रिलेटेड स्पीशीज का एक ग्रुप जिसके कैरेक्टर्स जो हैं वो बाकी जेनरा के स्पीशीज से ज़्यादा कॉमन होते हैं। जैसे पेंथेरा टिग्रिस हो गया, पेंथेरा लियो हो गया, तो पेंथेरा जो है हमारा वो जीनस हो गया और स्पीशीज क्या हो गई, टिग्रिस या लियो जो है वो। अब जैसे दूसरा अगर हम एक जीनस देखें तो वो होता है कैट्स का जीनस, जो कि फेलिस के नाम से होता है। तो उस कैट वाले जो जीनस है उससे जो पेंथेरा वाला जीनस है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो डिफर करेंगे। ये हो गया हमारा जीनस। तीसरी चीज, जो जीनस के ऊपर वाला पार्ट होता है, यानी कि उसके ऊपर जो एक स्टेज आती है वो होती है फैमिली।
फैमिली क्या होता है, इसमें जेनरा यानी कि जीनस के बहुत सारे ग्रुप जो है, रिलेटेड जीनस के जो ग्रुप्स होते हैं वो इस कैटेगरी के अंडर आते हैं, यानी कि फैमिली के अंडर आते हैं। जैसे इसमें भी हम पेंथेरा लियो और पेंथेरा टिग्रिस का एग्जाम्पल लेके समझेंगे। एनिमल्स के ग्रुप में अगर हम देखें तो जीनस पेंथेरा जो है, जिसके अंदर टाइगर, लायन वगैरह आते हैं, लेपर्ड आता है, उसको हम फेलिस यानी कि जो कैट्स वाला जीनस है उसके साथ रखते हैं, और ये दोनों जो है वो फैमिली फेलिडे के अंदर आती है। मतलब कि फैमिली फेलिडे के दो जीनस हो गए, एक हो गया हमारा पेंथेरा वाला जिसके अंदर लॉयन, टाइगर, लेपर्ड आएंगे, और दूसरा हो गया हमारा फेलिस वाला जिसके अंदर कैट्स आएंगे। ओके, देन नेक्स्ट जो आता है हमारा इससे ऊपर वाली पोजीशन पे वो होता है ऑर्डर। अब ऑर्डर क्या हो गया, फैमिली का ग्रुप। जैसे स्पीशीज जो है वो जीनस के अंडर आता है, तो जीनस हो गया स्पीशीज का ग्रुप, फैमिली हो गया जीनस का ग्रुप, और ऑर्डर क्या हो गया, फैमिलीज का ग्रुप। जैसे कि एक ऑर्डर होता है एनिमल्स में जिसको कार्निवोरा बोलते हैं, उसके अंडर फेलिडे और कैनिडे दोनों फैमिलीज आती हैं, जिसमें जो फेलिडे वाली फैमिली है उसके अंडर हमारी कैट्स आती हैं, और जो हमारा कैनिडे वाला होता है उसके अंडर हमारे डॉग्स आते हैं। ओके, देन ऑर्डर के ऊपर आता है हमारी क्लास। क्लास क्या होती है, इसमें अलग-अलग तरीके के ऑर्डर्स इंक्लूड होते हैं। जैसे एक क्लास होती है हमारी मेमेलिया। मेमेलिया के अंडर दोनों ऑर्डर आते हैं, एक तो आता है प्राइमेटा ऑर्डर जिसके अंडर हमारे मंकी, गोरिल्ला, गिब्बन ये सब आएंगे। दूसरा ऑर्डर जो आता है वो होता है कार्निवोरा, जिसमें अभी हमने अभी अभी पढ़ा कि टाइगर, कैट, डॉग ये सब आएंगे। तो इसीलिए जो क्लास है वो एक ग्रुप होता है ऑर्डर्स का, अलग-अलग ऑर्डर्स का। और ये ज़रूरी नहीं है, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया कि मेमेलिया क्लास में ये दो ऑर्डर होते हैं, सिर्फ ये दो ऑर्डर नहीं और भी बहुत सारे ऑर्डर्स हैं, बट एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझने के लिए मैंने बता दिया। नेक्स्ट जो आती है हमारी कैटेगरी वो होती है फाइलम। फाइलम क्या होता है, जैसे कुछ क्लासेस हैं जिसके अंडर ऐसे एनिमल्स आते हैं जैसे फिश हो गया, एम्फीबियन हो गया, रेप्टाइल्स हो गया, उनको अगर हम मैमल्स के साथ रख दें तो वो एक नेक्स्ट कैटेगरी हो जाती है जिसको हम फाइलम बोलते हैं। और सबसे लास्ट और सबसे ऊंचे पायदान पे जो हमारा कैटेगरी होती है वो होती है किंगडम। किंगडम कैसे, जैसे एनिमल किंगडम है तो उसमें सब तरीके के एनिमल्स आ जाएंगे, चाहे वो एक चींटी हो चाहे वो हाथी हो। और प्लांट किंगडम में सारी तरीके के प्लांट्स आ जाएंगे। तो इस तरीके से हम इन ऑर्डर्स को या इन टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज को कैटेगराइज करते हैं। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला, यानी कि A. Then let's move to the next question. और ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कहता है what defines a species according to the biological concept of species. अभी मैंने आपको स्पीशीज के बारे में बताया कि क्या होती हैं स्पीशीज, तो इनके इसके ऑप्शंस देख लेते हैं हम। पहला है मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी। क्या मॉर्फोलॉजिकल मतलब होता है बाहरी जो आपकी सिमिलैरिटी है ना, जैसे आप बाहर से जैसे दिखते हो, जैसे हम यहाँ बोलते हैं कि चाइना के जो लोग हैं वो सब एक जैसे दिखते हैं, उनमें मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज़ है। तो इस तरीके से अगर बाहर का अपीयरेंस देख के आप एक स्पीशीज़ को जज करोगे या उसका कंसेप्ट बताओगे। सेकंड है ability to interbreed and produce fertile offspring. दूसरा पॉइंट यह है कि स्पीशीज़ का मतलब ये होता है कि वो एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड कर सकें और एक फर्टाइल ऑफस्प्रिंग पैदा कर सके। ये नहीं जैसे कि हमने एक डोंकी और एक हॉर्स को इंटरब्रीड कराया तो हम म्यूल बनवाते हैं जिसको हम खच्चर बोलते हैं, तो वो फर्टाइल नहीं होता है, वो स्टेराइल ऑफस्प्रिंग है। तो उस चीज़ को हम स्पीशीज़ की कैटेगरी में डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं, ये है। तीसरा जेनेटिक सिमिलरिटी, कि अगर जीन्स में सिमिलरिटी है तो आप उसको एक स्पीशीज़ बोलोगे कि भाई इस जैसे एक पर्टिकुलर कोई भी चीज़ है उसकी जेनेटिक सिमिलरिटी दूसरे वाले से मिलती है तो उसको आप स्पीशीज़ बोलोगे या नहीं बोलोगे। चौथा है इकोलॉजिकल नीश। नीश का मतलब होता है एक पर्टिकुलर फंक्शन जो एक ऑर्गेनिज्म जो है परफॉर्म करता है, तो उसके हिसाब से आप उसको एक स्पीशीज़ में रखोगे। दो ऑर्गेनिजम्स को एक स्पीशीज़ आप जब कहोगे जब उनका इकोलॉजिकल नीश सेम होगा। तो ये चीज़ जो है आपको बतानी है कमेंट सेक्शन में। ये सेकंड क्वेश्चन जो है मैं आप लोगों के लिए छोड़ रही हूँ क्योंकि मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से बता दिया है हर एक टैक्सोनॉमिक कैटेगरी के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो ये क्वेश्चन आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताओ। ओके, सो तो यहीं पे मैं अपना लेक्चर ख़त्म कर रही हूँ। इसके अलावा आपको और भी क्वेश्चंस करने को मिलेंगे। मैं रोज़ इस तरीके के कंसेप्ट्स लाऊंगी आपके लिए जिसमें हम कुछ क्वेश्चंस मैं खुद सॉल्व कराऊंगी और कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दूंगी सॉल्व करने को, जिससे आप लोगों की जो पावर है क्वेश्चन सॉल्विंग की वो बहुत इंप्रूव हो जाएगी। ओके गाइज, सो इस क्वेश्चन का आंसर दे देना मुझे कमेंट सेक्शन में और बने रहना। अब आपके लिए रोज़ इस तरीके के लेक्चर्स आएंगे। So like, share, subscribe and bye bye.